हमारे यूपी में Mentha यानी Peppermint की खेती खूब की जाती है। बदायूं, Rampur, Moradabad, Bareilly, Pilibhit, Barabanki, Faizabad और Ambedkar Nagar जैसे हमारे यूपी के कुछ ऐसे ज़िले हैं जहां इसका उत्पादन काफ़ी अधिक मात्रा में किया जाता है। यूपी का बदायूं जिला तो Peppermint की खेती के लिए काफ़ी फेमस रहा है। बदायूं के Mentha से बने उत्पाद Germany, चीन, Canada, Japan, France, Australia और America के साथ साथ रूस जैसी जगहों पर निर्यात किए जाते हैं। लेकिन अब हालात काफ़ी अलग हैं। Corona ने इस पूरे प्रोसेस को रोक सा दिया है। वैश्विक मंदी के चलते डिमांड काफ़ी कम है, जिसका नुकसान किसानों को उठाना पड़ रहा है। हालांकि ऐसा नहीं कि सिर्फ Corona ने ही Peppermint की खेती पर सबसे ज़्यादा असर डाला है। Peppermint की खेती अब ऐसी हो गई है कि कई किसान इससे हाथ जोड़ चुके हैं। अब किसानों को Peppermint की खेती उतने मुनाफे वाली नहीं लग रही है जितने के लिए ये जानी जाती थी। दरअसल अगर आप जानते हो कि Peppermint जो है एक नकदी फसल है। नकदी फसल यानी कि एक ऐसी फसल जो व्यापार के उद्देश्य से किसानों द्वारा की जाती है और इनमें कपास, गन्ना, तंबाकू, मूंगफली और ये Peppermint जैसी कई और तरह की खेती इसमें शामिल है। इसमें होता यह कि किसान इन फसलों को तुरंत बेचकर पैसा कमा सकते हैं और इसी कारण इसे नकदी फसल कहा जाता है। इस तरह की फसलों से न सिर्फ उद्योगों को कच्चा माल मिलता है, बल्कि किसानों को अपना जीवन स्तर सुधारने और खेती किसानी को और बड़े स्तर पर ले जाने के लिए बढ़िया पैसा भी मिलता है। यही सब कारण है कि लोग इस खेती पर खूब जोर देते रहे हैं। लेकिन इस खेती में कई ऐसी समस्याएं हैं जिसके चलते किसानों के अरमानों पर पानी सा फिर गया है। आइए समझते हैं कि कैसे। Mentha यानी Peppermint की खेती किसान रबी और खरीफ फसल के बीच मई से सितंबर के दौरान जायद फसल के रूप में करते हैं। ये कुल तीन महीने की खेती होती है, लेकिन खेती में अधिक लागत, तकनीकी और मेहनत के साथ साथ मौसम का भी साथ मिलना बेहद ही जरूरी माना जाता है। इसे एक एग्जाम्पल से समझे तो यूपी के किसान थे रमेश, पंद्रह हजार की लागत से डेढ़ बीघा में Peppermint की फसल तैयार की। वो इसे काटकर पेराई के लिए ले ही जाने वाले थे कि अचानक से बारिश होने लगी। पूरी फसल खेत में ही सड़ गई और पौधों का रस भी गायब हो गया। तरह तरह की दवाओं का छिड़काव कराया और समय से हर आठवें दिन पानी भी दिया, लेकिन प्रकृति की मार से नहीं बच सके और इतने खर्च के बाद लागत भी हाथ नहीं लगी। इसके अलावा एक बड़ी समस्या यह भी है कि Peppermint का तेल अक्सर किसानों को किसी सेठ महाजन के ही हाथों बेचना होता है। अगर मार्केट में रेट पंद्रह सौ है तो महाजन जी से ज़्यादा से ज़्यादा बारह सौ में ही किसानों से खरीदना चाहते हैं। ऐसे में किसानों की मेहनत के लगभग तीन सौ रुपये बिचौलियों के हाथ चले जाते हैं। और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि Mentha oil की कोई सरकारी मंडी तो है नहीं और ना ही इसका कोई सरकारी रेट तय किया गया है। हर कोई अपने अपने एरिया में अपने अपने हिसाब से रेट लगाता है और किसानों को इसमें भारी नुकसान सहना पड़ता है। तो ये तो बात हुई Mentha उत्पादों की समस्याओं की। आइए अब समझते हैं Mentha से जुड़ी कुछ और महत्वपूर्ण बातों के बारे में। Mentha फसल से तैयार होने वाले तेल का इस्तेमाल दवाएं, सौंदर्य उत्पाद, साबुन और टूथपेस्ट के साथ ही कई अन्य उत्पादों में होता है। दो हज़ार उन्नीस के एक शोध के अनुसार भारत में कुल दो सौ पचास हजार हेक्टेयर जमीन पर Peppermint की खेती होती है और भारत में इसका कुल उत्पादन लगभग पाँच सौ बीस हजार मीट्रिक टन के आसपास होता है। इसके अलावा भारत हर साल लगभग पैंतीस हजार से चालीस हजार टन Mentha oil का उत्पादन करता है। इसी शोध के अनुसार भारत में कुल Mentha उत्पादन का लगभग नब्बे फीसदी हमारे यूपी में ही पैदा होता है। इसके अलावा एक महत्वपूर्ण बात यह भी बता दें कि भारत Mentha oil के कुल उत्पादन का लगभग चालीस फीसदी ही अपने इस्तेमाल करता है, जबकि बाकी साठ से बासठ फीसदी दूसरे देशों में निर्यात कर दिया जाता है। इन सब के अलावा कई दूसरे राज्य जैसे कि गुजरात और पंजाब में भी Mentha की खेती होती है। अच्छी कमाई होने की संभावना के चलते Mentha का रकबा भी हर साल बढ़ता रहता है। केंद्र और राज्य सरकारें इसकी खेती को बढ़ावा देने के लिए काम भी करती हैं। इसके लिए राज्य सरकार की ओर से Mentha मित्र ऐप भी लॉन्च किया गया है। इस ऐप में Mentha की लगभग सभी किस्मों के बारे में जानकारी दी गई है। साथ ही Mentha की खेती को कीट और रोग से बचाने की जानकारी भी इस ऐप में दोनों भाषाओं यानी कि हिंदी और अंग्रेजी में दी गई है। तो बारी है आज के सवाल की। अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से हैं और इस खेती के लाभ और समस्याओं से जुड़ी कोई और भी जानकारी रखते हैं तो हमें इसके बारे में इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे इस पेज को लाइक करें, इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो हमारे इस पेज को फॉलो करें और अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। यूपी जुड़ी और तमाम खबरों की अपडेट के लिए देखते रहिए हमारे चैनल Baten UP Ki.